हेलो फ्रेंड स्वागत आप सब्सक्राइब इन मैथेमेटिक्स क्लासेस में अजुग रहेगा वह मीन मीडियन मोड और रेंच के लिए वीडियो रहेगा इसमें आपको सीटेट में वन माक्स इसकोर करने के लिए बहुत हैल्फूर रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं मीन मीन मतलब होता है माध्य मीन को इंदी में कहते है माध्य और इसे डिनोट करते हैं मीन होता क्या है जैसे हम बच्चों की परतिशत निकालते हैं अंको का उसे ही माध्य कहते हैं ठीक है तो इसका फॉर्मूला क्या होता है आंकडो का कुलियोग या फिर प्रापतांको का कुल फॉर्मूला में लिखे तो यह होता है समेशन जिसे योग कहते हैं ओके समेशन एक्स डिवाइड़ वाइड़ वाइड वाइड एन जो हो गया वह नंबर ओफ स्कॉर हो गया मतलब कि आकड़ों की संख्या हो गई तो देख लिते हैं इसका स्चण किस तरदगें पूछ जाते हैं समेशन इक्स डिवाइड वाइड़ वाइड़ वाइड वे फॉर्मूला जो होता है अन गृूप डेटा के लिए होता है तो question पूछी जाते हैं आपको कि माल लिजे कि एक विद्दार्थी में जो है अपने विद्दाले में Math, English, Hindi, Social Science और और भी सब्जेक्ट में संस्क्रीट में पांच विश्यों में स्कोर किया कितना तो 25, 30, 30, 32, 28 कुछी इस परकार का स्कोर किया ठीक है तो इसका बोला जाएगा कि और शद निकाले या फिर माद्दे निकाले तो और ध्यान रखिए का दोनों जो होता है वो सेम होता है तो आप देख सकते हैं कि यहां N कितना है तो N मिंस number of score कितना है तो 1, 2, 3, 4, 5 तो पांच दिया हुआ है अब स्मेशन एक्स के बारे में बात कर लें लिए तो समेशन एक्स जो होता है इन सभी का योग मतलब की 25 30 30 30 30 32 28 ठीक है तो इन सबी को जोड़ देते हैं तो देख सकते हैं जोड़कर मैंने लिग दिया तो हुआ मैंने क्या पता है कि मीन मतलब मादी का फॉर्मूला क्या होता है तो मादी कॉल टू जो होता है वो प्राप्तांकू का योग ठीक है यह हो गया योग divided by प्राप्तांकों की संख्या योग या संख्या तो योग कितना है 145 divided by 5 तो फटाक से इसको हम divide कर लेते हैं आ जाएगा हमारा answer ठीक है तो यह निकल गए हमारा माधित आई होगी नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग median median जो इंगलिस में median कहते हैं और हिंदी में कहते हैं और फूंदी का कहते हैं मध्धे को जो स्को्र कि रहेंगे उन सबीके बीच जो स्कोर होगा वही उसका माधिक मांधीह का होता है आये सको पहले formula से देख लेते हैं तो इसका यह formula होता है वो दो तरह का होता है ठीक है एक sum के लिए मतलब की even number के लिए जो होता है वो होता n plus 1 divided by 2 अपद ठीक है और दूसरा जो होता है वो बिशम के लिए तो बिशम के लिए होता है n by 2, n plus 1 divided by 2 ठीक है इनका और शत इनका क्या होता है और शट जो हम लों लिकालते हैं मतलब की माध निकालते हैं वो होता है इसका माध लिका लेकिन मैं एक ट्रिक के माध्यम से आपको दोनों ही बता दूंगे ठीक है तो इसे बनाने के लिए पहले क्या किया जाता है पहले इसे अरेंज किया जाता है अरेंज करते हैं हम लोग ठ तो ascending to descending कीजिए औरोही क्रम में कीजिए या फिर आरोही क्रम में कीजिए आपकी मर्जी चीक है तो मैं यहां क्या करती हूँ छोटे से बड़े के करम में करती हूँ मतलग कि ascending order में ओके तो छोटा सबसे छोटा देखे क्या है इसमें 36 तो मैंने 36 लिख दिया उसकी बाद क्य होता है वो number of term होता है कि कितना numbers है तो 1,2,3,4,5,6 अब देख सकते हैं कितना है छे number है तो formula क्या था एन प्लस 1 डिवाइड़ बाइड़ वा पद था राइट तो एन कितना है तो 6 है तो 6 प्लस 1 डिवाइड़ वाइड़ वा पद हो गया मतलब 2 टर्म हो गया तो 6 और प्लस 7 by 2 हो गया न तो 7 by 2 का मिन्स की होता है 3.5 तो 3.5 वो पद तो कोई होता नहीं है तो इसमें हम लोग क्या करते हैं हम लोग जो रहते हैं वो 3 पद का भी यहां से देखिए 3 पद पहला दूसरा तीसरा तो 3 पद ठीखिए 3 पद क्या था 55 प्लस चौत्छा पद 60 यहां क्या लिए था मैंने और सथ निकालना था इसलिए इन दोनों का और सथ कैसे निकलेगा तो उन दोनों को जोड़को divided by जितना नंबर थे पहला नंबर ये था दूसरा नंबर ये था इसलिए नीचे 2 ऊके बस आड़ कर दीजिए और डिवाइड कर दीजिए आजाएगा तो देख सकते हैं ये क्या हो गया हमारा answer ये किसके लिए मैंने निकाला तो ये था समसंख्या के लिए ठीक है अब बिशम के लिए देख लेते हैं तो बिशम के लिए बहुत ही सांदार सा trick है कि कुछ नहीं करना है आपको माली जी कि एक एक्जामपल ले लेते हैं हम लोग ठीक है तो देख सकते हैं यहाँ पर ही मैंने एक्जामपल ले लिया तो इसे मौलय में ठीके विशम मौलय में क्यां टरह कि इधर से आप जितने अंग काटेंगे, यहां से पहले है नंबर मैंने काटा, यहां से पहला, फिर यहां से दूसरा, दूसरा ओके आगे पीछे करकर एक एक नंबर को हम काटते जाएंगे ठीक है तो जो बचेगा वही इसका आंसर हो जाएगा तो अगर आपको time safe करना है तो आप number फटक से count कर लिजे विशम दिया हुआ है किसम दिया हुआ है और इस तरह से बना सकते हैं तो आएए मैं formula से भी आपको दिखा देती हूँ तो n कितना था formula क्या था n plus 1 divided by 2 वहाँ पद राइट तो n कितना था देखिए 3, 3, 3, 3, 9 था 9 और 1 मिलके 10 बटा 2 तो कितना हो गया पांच वह पद राइट तो आप देखिए पांच वह पद में क्या है यह पहला पर 2, 3, 4, 5 तो आप देख सकते हैं आंसर क्या था 65 तो आपको अगर time save करना है तो इस तरह से shortcut track से बना सकते हैं ठीके अब हम लोग पढ़ेंगे mode यानि कि बहुला कि यह क्या होता है तो यह जो होता है कि दिया हुआ जो भी आवरीती होगा उन में से सबसे ज़्यादा बार जो आपका आखड़े आए रहेंगे वही जो हो जाएगा frequency जो आई रहेगी वही जो हो जाएगा mode हो जाएगा तो आई एक example के द्वारा दिखा रेते हैं ठीक है तो यह मैना example ले लिया अब यहां पर यह जो है जो है हो फांच बार है the worst पांच हो देख सकते हैं जो होगा वह खिंफ है भांगी पांच क्म बार है तो इसका जो होगा यह हो गार वह हो जाएगा आपका 6 तो आई होप आपको समझ आ रही होगी जो आकड़े रिपीट करते हैं बहुत जादे बार वो सबसे जादा बार जो होता है वही होता है बहुलग ओके तो अब पढ़ लेते हैं हम लोग रेंज मतलब परीशर या फिर प्रसार भी से कहते हैं तो यह जो होता है जो भी हमें आकड़े दिये रहेंगे उसमें से जो सबसे निम्न सीमा रहेगी और उच्छ सीमा रहेगी उन दोनों का जो अंतर होता है वही होता है प्रसार ओके तो यहां पर देख सकते हैं मैंने एक पोश्चन ले लिया ठीक है यह एक्जामपल रूप में मैंने ले लि दिखाते हैं तो उच्छे ठीक है प्राप्तांक या फिर उच्छे आकड़े माइनस मिन आकड़े ठीक है तो आप देख सकते हैं इस कोश्चन में जो है यहां सबसे बढ़ा क्या था 88 माइनस अब सबसे छोटा आपको लग रहा होगा जीरो लेकिन याद रखिएगा जीरो होता है उससे भी छोटा जोटा है नेगेटीब आला होता है इसलिए मैंने एक माइनस लेकर दिखा दिया था तक कि आप एक्जाम में कन्फूज ना होग तो यहां पर क्या हो गया माइनस 22 जो हो गया वह सबसे छोटा आप देख सकते हैं माइनस माइनस क्या होगा प्लस हो तो 88 plus 22 बस add कर दीजे आपका आजाएगा answer ठीक है तो ये होगे आपका answer तो I hope आपको समझ आ रही होगी अब देख लेते हैं exam में कैसे question पूछे जाते हैं एक तो देख सकते हैं ये question है previous year 2016 का September का direct आपको कोई भी माद्य या फिर बहुलक परीशर या माद्य नहीं पूछेगा ठीक है इस तरह कही question आपसे पूछे जाएंगे तो आप पहले अच्छे से question को पढ़िएगा तो देखिए क्या दिया हुआ है निम्ना आकडो के बहुलक माद ये इसे solution करते हैं तो बहुलक उपके बहुलक आपको परीशर का माध्य निकालने हुआ है परिश्वर भी फटाक से निकाल लेते हैं तो परिश्वर क्या हो जाएगा सबसे बड़ा आप देख सकते हैं आपर क्या है 14 है तो 14 माइनस सबसे छोटा देख सकते हैं क्या है 1 है तो कितना हो गया 13 अब जो है माधिका निकालने के लिए क्या किया जाता है पहले अरेंज किया तो यह क्या है एं का है थर्टीन पता चल गे और है तो फटाक साइब काट कर जैसे मैंने त्रिक बता था उस तरह निकाल लीजे यहां से कट यहां से कट जबी जल्दी करने के लिए यहां से दो काट दिया तो देख सकते हैं आप क्या बच गया चार तो इसका जो माधी का है वो क्या आगया उर sta अपका चार यह बने का निकाला एंतीन निकालना थे निकाल्स एन सेमें कितुने नंबर चैनल मांधे तो निकालनाना थे निकालना था इन तीन नंबर तो आपको समझ आ रही होगी अगर वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ सेर करना ना भूले और लाइक करना ना भूले थैंक यू थैंक्स पो वाचिंग